आज आपको सच्चंग के माध्यम से वह सच्चाई देखने और सुनने को मिलेगी जिसके द्वारा आपको स्वेम पता लग जाएगा कि जगत का उपकारक वा पूर्ण मोक्ष करवाने वाला गुरू कौन है पूर्ण सद्गुरू जब संसार में प्रिगठ होते हैं तो उनके पराजा को भटकाते हैं, झगडे करवाते हैं, जेल में डलवाते हैं जब कवीर सहीब जी आये थे तो उनको अनेको वार जेल में डलवाकर यातनायं दी गए गडगा को ज्यान समझाने के लिए घर गए तो कवीर साहिब पर चरत्र हनन का आरोप लगाया गया सराप पीने का आरोप लगाया गया कवीर साहिब द्वारा दीगई भक्ती बिधी, प्रत्थम मंत्र हुआ सतनाम के जाप करने से भक्तों को हर प्रकार के सुख होने लगे दुख हुआ बीमारियां दूर होने लगी बड़े बड़े चमतकार होने लगे उन चमतकारों को देखकर अधूरे गुरू कवीर साहिब को जादूगर कहने लगे यही आरोपाज संतरामपाल जी महराजी के उपर लगाये चाह रहे हैं तो आप आगे सुनिए सत्य सत्संद पवित्र शिरिमत भागवत गीता, पवित्र चारों वेद, पवित्र कुरान शरीफ, पवित्र बाईविल, पवित्र गुरुग्रंत साहेब, पवित्र कभीर साहेब की वानी में छुपे हुए गूर रहस्य अर्थात तत्व को जानने के लिए कृप्या अवश्य सुनिये जगत गुरुत तत्व दर्शी संत रामपाल जी महराज के मंगल प्रवचन सत्गुर्देव की जय, बंदी छोड़ कभीर परमेश्वर जी की जय, बंदी छोड़ गरीब दास जी महराज की जय, स्वामी राम देवान जी गुरु महराज की जय हो गुरु नमान नमाव सत्पुरशको नमश्कार गुरु के नहीं सुर्नर्मनि जनसादुआ संतों सर्वस्ती नहीं सत्गुरु साहब संत सब डंडो तंपरणाव आगे पीचे मध्युवे तिनकों जा कुरुवान नराकार निर्विसम काल जाल वेबंधनम निरलेपम निद निर्गुणम अकल अनो वेशंदनम सोहं सुर्ती समापतं सकल समाना निर्तल उज्वल हिरंबर हर्दमं वेपर्वां अथाँ है वारपार्नी मध्यतं ग्रिवजो सुमरे सेदो होई गणनायक गलताना करो अनो गरसोई पारसपद परवाना आधि गणेश बनाऊ गणनायक देवन देवा चरनकमलो लावू आध्यंत करूशेवा प्रम्सक्ती संगीतं रिजिशिदिधातासोई अवगत गुने अतीतं सैत्य पुरश निर्मोही जगदंबा जगदीशं मंगलरूप मुरारी तनमन अर्पों सीशं भगति मुक्ति भंडारी सुर नर्मोन जन जावें बनमाविशन महेशा सेश सैश मुकगवें पूजय आध गणेशा इंडर कुबेर सरीखा वरूंदरम राइधावें समरत जीवन जीका मन इच्छा पलपावें देती से कोटिया दारा जावें से अठासी उत्रें बावजल पारा कट है यम की फांसी देती से कोटिया दारा जावें से अठासी उत्रें बावजल पारा कट है यम की फांसी करे जोरूं विनती करूं दरूं चरन परसीशे गुरुजी राम देवान जी महरा जने दियो नाम बकसी कोटी कोटी से जदा करूं कोटी कोटी परनाम चरन कमल मेरा आखियों में बंदी जान नाम कुता हों गुरुदीव का राम पाल दास का नाम गले प्रेम की जेवडी जांखे तो जाओं तो तो करो तो बावडों दुर दुर करो तो जाओं जो राखो तो हीद हूं जो देवो सोखां उन्हात माओ इस दास के विशे में आपको बहुत बार पर्मानित किया है कि कबीर परमेश्वर जी ने इस दास को भेजा है वो कम्पलीट कोरस देकर है संपून अध्धातम ग्यान वो मूल ग्यान है और सारसवद है अभी तक ये छुपा के रखना था जब तक पच्पन सो वरस कलियोग नहीं बीच जागा तब तक इसको डिस्कलोज नहीं करना था और जब ये समय आया कबीर परमेश्वर जी ने दास को सपैसे लादेश दिया सपैसे ला करके और कहा कि बसुरू कर दे मैं तेरे साथ रोंगा जिनता मत करना अब समय आ गया इसको डिस्कलोज करने का तो वो अब डिस्कलोज कर दिया गया अब कबीर साहिब कहते हैं ये बारा पंथ हम ही को जाऊएं ये कबीर नाम से दो पंथ चल रहे हैं कबीर साहिब को मानते हैं लेकिन साधना ठीक नहीं है और अस्तिरगर का मरम नहीं पावें वो कौनसे ये बार मा पंथ गरीबदास जी का पंथ है और बार में पंथ में गरीबदास वाले पंथ में कहा है कि गरीबदास वाले पंथ तक के विक्ती उस शतलोग नहीं जा सकते असंग जनम ठ्वर नहीं पाँए और संग जनम तो गरिब दास पंथ के भी असंग जनम तक सतलोग नहीं जा सकते क्योंकि उनकी सादना गलत है आपको दिखाते हैं वो बारा पंथ कौन कौन से हैं और कौन से पंधम प्रमात्मा ने स्वन आने के लिए कहा है उसके लिए देखिएगा कबीर सागर कबीर सागर संपुन गयारा भाग खेमराजी क्रिशन दास परकासन मुबई के द्वारा परकासित है यह संपुन गयारा भाग यह उन्हीं कहा है कबीर पंथियों का चाप्या होया कबीर पंथि भारत पतिक स्वाम युगलानंद विहारी द्वारा प्रिसकृत और यह मुदर के परकासित है ये है कबीर बानी नामा के एक चैप्टर है, कबीर सागर में अध्याय है, बोद सागर खंड है, कबीर सागर गरंथ है, और कबीर बानी अध्याय है, इसके 136 प्रफ्ट पे, यहां देखिएगा, द्वादस पंथ चलो सो भेद, क्या बता है, कि द्वादस पंथ काल फुर्माना, और भुल्य जीवन जाएं ठेकाना, ताते आगम के हम बाख्या, वन समारा चुडा मनी साखा, पर्थम जग में जागू बर्मावे, बिना भेद वो गंस चुरावे, दूसर सुरत गोपाल होई, अक्सर जो जोगदर ढावे सोई, तीसरा मूल निरंजन, चोथाट पंथ टकसार, और अर पांचमा पंथ बीज का लेखा, फिर सतनामी पंथ, फिर जीवा का पंथ, राम कबीर पंथ, फिर यो पर्मदाम की वानी पंथ, यह चल लेंगे, अब यह तो यहाँ इनों ने पर्थम पंथ, चुड़ा मनी को नहीं दिखाया, पर्थम जागू दिखा दिया, यह गल्द करके रहा है, और यहाँ देखना, यह है बोध सागर का ही, कबीर तरीतर बोध नामक यह चैप्टर है, अद्याय है, इसके एक 1870 परिष्ट परिष् पंथ, तीसरा सूर्थ गोपाल, मून नरजन का पंथ, टकसारी पंथ, भगवार दास पंथ, सतिनामी पंथ, कमाली पंथ, यह कमाल का पंथ, कमाल अला, कमाली का नहीं, कमाल का, राम कबीर पंथ, प्रेम दाम की वानी पंथ, अर ग्यार मा, जीवा पंथ, और बार मा है, गरीब दास पंथ, यह बार मा पंथ याद रखो, यह गरीब दास पंथ है, ठीक है, यहाँ कलियर है, गज भाग और ये है पज्ज बाग कभीर वानी 136 प्रिष्ट पे 136 प्रिष्ट पर यहां आगे हम फिर दुबारा 12 पंथ काल फुर्माना बुले जीव नजाव ठेकाना इन बारा पंथों में काल का आदेश चलेगा नाम चलेगा ग्यान चलेगा अर्ताते आगम के हम बाख्या इसलिए बविस्य का पताऊंगा आपको वन समारा चूड़ामनी साखा यह पर्थम चूड़ामनी है इन उन गद लिख्या थोड़ा सा फिर बदल बाद में किया है इन कभीर पंथियों ने पर्थम जगमा जागू बर्मावे बिन जागू पर्मधाम की वानी पन थे और यहां आगे हम यह दस्वावद है पर्मधाम की वानी अब यह ग्यार मह वास्ताव में अब यह है बार मां कहते हैं समवत 1775 होई ता जिन प्रेम परगटे जगस होई समवत 1774 में गरीब दास जी का जनम होया था समवत 1774 वैसाख में यहां गल गाउंचुडानी जिलाजदर हरियाना के अंदर उनका जनम समथ 1774 में हुआ था ये गलती से 75 प्रिंट है तो यहां कहा है कि समथ 1774 जब आवेगा तो जग में प्रेम पर गठ होगा यानि वो मेरी महिमां की कुछ वाणी मेरा ग्यान पुन बतावेगा परमात्मा ने पता था कि जब काल के दूथ कभीर पंथमा गुसेंगे त। मेरी वाणी में भी गड़ बड़ करेंगे वे कभीर पंथमा में काफी कभीर साओर में फेर बदल कर रکыт है अपने इसाबत हैं तो उसको इसकी पुनरवरती के लिए उसकी पूरती के लिए परमात्मा ने अपनी पहरी आत्माग्रीब दास जी जो बर्मापन्थ वाले थे उसके माध्यन से इत्हरत ग्यान बुलवा रख्या है पूरी डिटेल के साथ इतना मुटा गरधव जिसका हम पाठ करते है समवत सतरा सो पच्छतर होई ये चुछतर होई होना जाए ये तादिन प्रेम परगट है जगसोई बर्मापन्थ का प्रवर्तक तब परगट होगा आज्या रहे ब्रम बोद लावे कोली चमार सब के गर खावे यानि वो भेद बाव कम करेगा साख हमारी ले जीव समझावे असंग जनम ठोड़नी पावे बार में परगट हो वाणी सब्द हमारी की निर्ने ठाण इबार में पंथ में गरीबदास वाले पंथ में मेरी महिमा की वाणी पुने परगट होगी पुने अत्माओ गरीबदास जी की वाणी में क्योंकि प्रमात्मा मिले थे गरीबदास साहिब जी को दस वर्स के बालक थे चुदानी गाओं में वहां से सत लोग लेकर गए थे दरमदास जी की तरह फिर वह पर छोड़ा था परमात्मा को मालूम था कि बारा पंथा में कबीर पंथ के नाम से काल गुसेगा और नकली ग्यान देगा मेरे नाम का नामों निसान बटाए देगा ग्यान का तो अपनी पैरी आत्मा गरीब दास जी को ले गए फिर वापस गवा बना गया छोड़ गे उन्होंने उस वानी का आँखों देखा हाल लिखा जो दास के पास लवद है तो यहां क्या पताते हैं कि कभीर साब ने का कि बार में पन्त पर गट हो बानी और सब्ध हमारे का निरने ठानी ये बारा अस्तिरगर का मरम ना पावें ये बारा पन्त हमी को द्यावें यानि मेरी वानी को बार में पंथ परगट हो वानी और सब्द हमारे का अंडरने ठानी, हमारे ग्यान को वो कोशिस करेंगे समझने की, पर अस्चिरगर का मरम ना पावें, ये बारा पंथ हमी को ध्यावें, गरीब दास वाले पंथ में भी कहते हैं, मेरी महिमा की वानी परग प्राणी समझे न सारे रहे अग्यानी तो सत्गुरु आवे दयाकरी प्रमात्माने पर इस दास को देखिए आगे देखो इसका निचोड कहा होता है करते बार में पंथ पर गठ हो बानी सब्द हमारे का निरने ठानी पुन्य बानी पर गठ होगी मेरी गरीब दास दवारा औ मेरी अग्यान को मेरी वाणी को पढ पर पंथ कर लाँगे लेकिन अस्तिर्गर सत्लोक निचा सकते बार में पंथ फिर हम ही चल आउए ग्रीब दास वाले पंथ में हम आगए चल कर आऊएंगे और सब पंथ मिटाक है एक ही पंथ चल आऊए बिदेगे PB हमात्माने धिक दे बेज दिया, सारा वो जो का तुँ दे कैसा माना और इस दास का निकास गरीब दास पंथ से है मेरे पुज्य गरुदेव जी गरीब दास पंथ से संब्दी थे उन्होंने मुझे ये सारा ग्यान दे करके कह दिया था बेटाइब मेरे जाने के बाद यहां मता ना वापस यहां कुछ नहीं है सुड़ाणी में ये सारे भी मानी जीव हैं तेरे को लेना था हमने आगे या जोद के जोद जगानी थी विस इतना काम था यहां तो पुनात्मा उसके बाद दास्मा जाक्या भी नहीं शुडानी में जो माल थीब सत्गुर्व हमें दे गए और कहते हैं बारापंध गरीब दास्पंध तक भी पार नहीं होगे असन्ग जिनम तक यदि इस मारत को गिरन नहीं करेंगे और फिर परमात्मा क्या कहते हैं आगे देखो पर्थम चर्ण कलियोग निरियाना तब मगर मांडो मैदाना कलियोग का पर्थम चर्ण वो होगा जब कबीर साहिब मगर से सह सरीर जाऊंगे कहते हैं मैं सह सरीर जाऊंगा मगर मैं एक लिला करूंगा वो पर्थम चरन होगा कलियुक को परमात्मा कभी जी ने तीन चरनों में बाटा है पर्थम चरन जब सुमाए थे अब बिचली पीडी जो अब चल रही है और अन्तिम लास्ट वाले करत गनी हो जाएंगे कलियुक के जी वो बगती नहीं करेंगे मासा हरी बकवादी हो जाएंगे अब ये एक प्राइम टाइम जिन को अब मनुस्टी उन मिलेगा जो पुन्यात्मा है फटा फट परमात्मा बेज़ जाएगा उनको अब ज्यान ग्रहन करेंगे आपके गर ऐसी पुन्यात्मा होंगे बेटा और बेटी आते बगवान की बकवादी पर लग जाएँगे उनके आपका कर्म बने जाएगे उनको कोई दुख है नहीं है تंसेंड कढ़म हो जागी सारी ऐसी पुन्यातमाप के गर प्याओंगे कभी साइब कहते हैं जो बगती बीज होए जो हनसा जो मेरी स्रणमा आगया अर्तारू तासके को तरवनसा उसके 101 पिड़ी पार कर दूँगा ब्यालिस की दबाद छोड़ो जरमदास जी को मालक ने सारी बता दी थी पर ये मेरा दाओ पेच भी सारवजी निक ना करना मैं तुझे बता देता हूँ मैं के करूँगा कलियों की बिचली पीड़ी में बार मापंथ ये काल के जो कभीर पंथ मां होगे ना गरीब दासका होगा और तब तक मैं जो अब ये सोच अनुसार परिवर्तन करेंगे कुछ है इसका प्रारूप बगाडेंगे काल भिगड़ा होगा क्योंकि इसने सुकसंबेद का नाश कर दिया था और फिर गरीब दास नाम से बार मापंथा होगा ये मेरे नाम से उसमें मेरी महिमा की वानी को मैं पुनर यथारत रूप म पर गट करवाओंगा और वो वानी इतनी परसिद नहीं हुएगी लोग उसको छेड़ चाड़ नहीं करेंगे और गरीब दास ने आदेश दे दिया था उस लिखने वाले को कि जो मैं बोलू उतना ही लखेगा और इसमें कोई छेड़ चाड़ करेगा उसकी दुर्गती हो जागी तो गरीब दास पंथ में ये धारना गजब की बना रखे थी यह समझ माई मारे क्यों कर रखा था यूंका सब की धारना थी के मालक की वाणी में जैसा भी बोल रख्या है ऐसा है लिखना देश में एक बेक सर में फिर बदल कर दी तो उसकी कईयों के साथ ऐसी गटन गटगी थी वो छेड़ा नहीं करते इसमें प्रमात्मा ने गाली तक दे रखी है इन नकली पंथों को और इस काल को जो मैं बोल नहीं सकता और वो भी लिखडी पड़ी ने उसमें बेर बदल नहीं कर सके क्योंकि विरानमाटिक हो जाती है इनकी बगवान का अधिश था त कि रानमाट जो जो मैं परगट हो बानी और ये 12 पंथ जो है शबद नहीं कर सकंद कर दें नहीं कर ऐच आए ये 12 फंथ में प्रम जो हैं सब्ध हमारे का निरनः ठानी ये 20 फिर कर का मर्म निक आउए और ये 12 फंथ हम ईम इंकों जाहुए बार में पंत में हम आओंगे चलके और फिर जैसे इप कलियूग है ना धरमदाजी से बात करें थो कलियूग था शटार्ट आफ़दा कलियूग यानि बीच सीम ला ले कि ये पर्थम पिड़ी है ये पर्थम पिड़ी है और फिर इसके बाद बीचली पिड़ी जबावागी तब हम आवाँगे उस गरीब दास पंथ में आएंगे हम आगे चलके ये दास गरीब दास पंथ से संबंदित है लेकिन उन गरीब दास पंथ वालों के दास के विचार कभी नहीं मिले क्योंकि वो जो वाणी में लिखी थी बाते उनके विप्रित के रियाएं कर रहे थे एक मेरे गुरुदेव के तरिक उस पंथ में कोई भी संत ऐसा नहीं था जो ये मंतर सत नाम देता हो और वाणी में सपच लिख रखे ये दोखर का मंतर ये जाब करना ये मंतर है दोखर का ओमरेक ये तत अर फिर भी उटे जाब कराते थी तो मेरे उनका कभी विचार नहीं मिला इस कारण से हम छुदानी जाना भी बंद करना प्रार वो विरोधी भी बन गए थे जिसके कारण उनों बहुत प्रेशानियां भी पैदा की पर मालक के सामने किस की पार बसावेड़ अब यहां हम कभीर वानी चैप्टर कभीर वानी चैप्टर और बोद सागर का 137 वपन रहे हैं कति बार में पंथ परगट हो वानी सब्द हमारे का निरनेट हानी पुर्णे वानी पर गटोगे मेरी गरीबदास दौरा और अस्थिर गर का मरब निपावें सत्हाई लोग निजा सकते यह बारा पंथ कभीर कभीर करेंगे और मेरे महिमा मेरे उग्यान को मेरे वानी को पड़का पंथ चलाओंगे लेकिन अस्थिर गर्षत लोग नहीं जा सकते बर में पंथ फिर हम ही चल आऊए गरीबदास वाले पंथ में हम आगए चल के आऊएंगे और सब पंथ में टाक है एक ही पंथ चलाऊए पर्थम चण कर्योग निर्याना तब मंगर मांडो मैदाना दर्म राय यानि काल से मांडों बाजी तब दर्बोध दो पंडित का जी अब यहां कहते हैं पांच अजार पांथ सो पांचा तब ये सबद होगा साचा जब पच्पन सो पांच वरस कर यूग बीट जागा तब ये बात मेरी साची होगी दर्म दास तब तक तेया ना जच्चे किसी के अब देखो फिर कहते हैं धर्म दास मेरी लाख दो हाई ये मूल गयान है भूलनी मूल गयान कहीं बाहर न जाई पवितर गयान तुम जग में भाखो मूल गयान तुम गुप्ति राखो गोई राखो मूल ग्यान बाहर जो पढ़ ही कि बीचली पीड़ी हनस नी तरही 33 अर्व ग्यान हम बाख्या मूल ग्यान गुपत ही राख्या गोई राख्या और मूल ग्यान तुम तब तक छुपाई जब लग दौद्दस पंट मिटाई परमात्मान कहा धरमदास मेरी लाख दौई इस सत नाम और सार नाम नहीं बस हर दो निक ना करिये ना बीचली पीड़ी मेरे हनस नी तरहेंगे काल के दूतां जो रही नाम होता अधिकार ये है नहीं और आज ये दास कैसे अंतर दिखा था परमात्मा के बच्चों को कि ये नकलिर ये असली है तो परमात्माने नहीं कहा था धरमदास मेरी लाख दौई ये सार नाम की ता बताईए ना तुम जाब करो ऐसे सभी महापुरसों को जिनको सत लोग ले गिर छोड़ा सब को ऐसी कहा था आदनी नानक साहिब जी को आदनी ग्रीब दास साहिब जी को आदनी अमलुक दास साहिब जी को आदनी दादू साहिब जी को आदनी गीसा दास साहिब जी को किसी भी पंथ में गीसा दास पंथ में ग्रीब दास पंथ में कबीर पंथ में ये सत नाम नहीं है दो अखर का अब इस दास को बेज़ जा परमातमा ने अब उन मापुर्सों को गवा बना का आपको पर्तेक्स कर दूँगा कि कभीर इस गवड आगे देखो अब थोड़ा सा और कलीर करते हैं 134 परिष्ट पर देखो इन 12 पंथ तो ये सल पड़े गरीब दास जी तक और तेर माँ वन्स ये दास आया कभीर परमातमा का ये देखीएगा ये कभीर वानी बोध सागर में है बोध सागर कभीर वानी चैप्टर है 134 परिष्ट पर नीचे आगया वन्स परकार अब पर्थम वन्स उत्म ये चूड़ा मनी जी है दूसरा वन्स एंकारी तीसरा वन्स परचंड और चोथा वन्स बिरहे पांचमा वन्स निंदरा छटा वन्स उदास और साथमा वन्स ग्यान चुतराई आठमा वन्स पंथ विरोद नौमा वन्स पंथ पूजा दसमा वन्स परकास गर में वन्स परकट सारा बर में पंथ परगट होए उजियारा ये गरीबदास जी का बर मापंथ इस में मेरी मैमा की पुर्णे बाणी का कुछ परकास सा होगा थोड़ा थोड़ा उजियारा सा होगा धुदला धुदले से तो अभी इसमें क्या बता है बर मापंथ गरीबद बार में पनथ परगट हुआँ अगे 134 पे बार में पनथ परगट हो बार बार में पनथ परगट हुआ अनुचे मेरी महिमा की वाणी में कुछ-कुछ घ्यान होगा कबीर साइब मेरा बारे में और तिर में उनस मिटे सकन अधियारा अभी तेर में उनस ये दास है अब सारा अन्धीरा राठ जागा एक कबीर साइब वगवान रहे जागा पूरे विशुवे में। जब कबीर प्रमात्मा ने धर्मदास जी से कहा था कि धर्मदास में जिसमें कल्यूग का पच्पंसो वरस बीच जागा कल्यूग तब मैं आऊंगा और सब पंथों को मिटाके एक पंथ जलाओंगा उसके लिए देखिए का सौसम वेदबोद कबीर सागर में कबीर सागर संपुन गयारा भाग खेमराशी कृष्ण दास परकासर मुबई के द्वारा परकासित है यह संपुन गयारा भाग कबीर सागरी यह नहीं कहा है कबीर पंथियों का अचार प्या होया कबीर पंथि भारत पतिक स्वाम युगलानंद विया हरी द्वारा प्रिस्कृत अर यह मुदर के परकासर के जब प्रमात्मा और काल की वारता हुई थी उस समय परमात्मा से काल ने क्या कहा था कि बारा पंथ तेरे नाम तो चलाओंगा और इन बारा पंथ हम जो नाम लेगा वे मेरे मुख में आन समोई कबीर साहब ने कहा था द्वादस पंथ करो मैं साजा और नाम तुमारा ले करो आवाजा काल ने कहा था कबीर परमेश्वर को और द्वादस पंथ करो मैं साजा नाम तुमारा ले करो आवाजा द्वादस पंथ नाम जो लेई मेरे मुख में आन समोई अर जाओ जोग जीत संसारा जीव न माने कहा तुम्हारा जीव तुम्हारा कहा न माने हमरी ओड हो बाद बखाने तब परमातुमाने कहा था डट जा, आन देटें तब मैं क्या करूँगा तिरे संग में क्या बताया है ये देखिएगा बोध सागर कभीर सागर के अंदर बोध सागर और ये सवसम बेद बोध है इसमें इसके 121 प्रिष्ट पे यहां यहां लिखा है सत्युक्त रेता दुआ पर माही तिन्नों युग जीव थोड़े जाही युग नर्जन परमातुमाने वो चन लिये थे चोथा युग जब कल युग आई तब तो सरन जीव भुजाई ऐसा वतन हर वोई दीजे तब तुम सुनसार गव नहीं कीजे अब परमातुमाने कहा था अरे काल पर पंथ पसारा तिन्नों युग जीवन दुखडारा बिन्ती तोरी लीन में मानी मोग को ठगे काल भी मानी तो था युग जब कल युग आई तब हम अपनों वंस पठाई काल फंथ छूटे नर लोई सकल सिरिष्टी परवानिक होई गर-गर देखो बोद विचारा सत नाम सब ठोर उचारा अफिर के पांच जार पांच सो पांचा तब ये वचन होगा साचा कल युग बीच जावाज जब एता तो सब जीव परम प्रुस पद चेता इसका क्या आरत है कि जब पच्पन सो पांच वर्स बीच जाएंगे कल युग के तब मैं अपना अंस बेजूँगा अब परमात्मा अपने आपको छुपा करें और कहते हैं फिर पूरा विश्व परमात्मा के उस परमपद से परीचित होगा उस बगती से और सकल सतिनाम का सब जगए उचारन होगा देखिए चोथा युग जब कल युग आई तब हम अपना अंस पठाएंगे बेजेंगे और काल पंद छोटे नर्लोई सकल सिरिष्टी परवानिक होई पूरी सिरिष्टी नाम लेवगी और गर-गर देखो बोद विशारा गर-गर परमात्मा की महिमा का विशार होगा ग्यान का और सत नाम सब ठोरु चारा सब जगे सतनाम का दिया जागा सब जाब किरा करेंगे और कल्युग पाँजार पाँबाद Пाँचा जब यह बचर होगा साच्जा कल्युग बीच जाए तब एता सब जीव परम पुर्श पद चेता यानि सब जीव उस पर मातमा के प्रम्पद्ध के प्रितित हो जाएंगे सवसंवेद बोद 121 परिष्ट पर अपना पड़ लिया था प्रिता जाएगा फिर नाम सब पुन्हात्माओं को सत नाम का वह दोख्र का नाम है और पांच जार पांच सो पाच्छा तब यह वचन मेरा होगा साच्छा कल यूग बीच जाए तब एता सब जीव प्रम पुरस पड़ चेता सब जीव प्रम आत्मा के उसे प्रम पड़ से प्रिचित हो जाएंगे अब देखना यह कबीर साहब का फिर सोसम बहुत दी चल रहा है एक सुए कटर प्रिष्ट पर आगे हम अपना अत्मा इसमें लिखा है पांच सेंस और पांच सो जब कल यूग बीच जाए कि महापुरस फरमान तब जग तारन को आए कबीर साहब कहते हैं जब यानि पच्पन सो पांच जार पांच सो कल यूग बीच जागा दब एक महापुरस आवगा मा तो नहीं खुद कही दिया हम चल कर आएंगे तो बार बार नहीं कहा माँ आँगे तब दच नहीं तो सफ़श कर दिया कि महापुरस फरमान तब जग तारन को आवे हिंदू तुरक आदी सब्जेते जीव जहान और सत नाम की साख गये हैं यह पांवा पद निर्वान पूरे जितने भी जीव है हिंदू है मुसल्मान है या कोई शिक है कोई भी आगे जो चलेंगे सारे जितने भी जीव जिहान में और दौसत नाम की साख ले वह पांवा पद निर्वान निर्वान वाने मोगस पद पराप्द करेंगे यह था स्रीत गण आप ही मिले संदू में दाए सथ सु करत के मद् समावें कहते हैं जैसे समुदर में द्रिया गण ये द्रिया इन जैसे गंगा जम्ना सरसुती सारी कहते हैं अपने आप दाय के दोड़ के उसमें जाके मिलकर इक्रस हो जाती हैं ऐसे सारे पंध एक दिन इस सचाई को समझ का उस मेरे वाले दस के दोरह चलाएगे उस पंथ में माह परूस्त वो तो मान थे इसलिए मान को महान ही कहते हैं हम तो दस हैं कहते हैं उसके दोरह चलाएगे पंथ मैं ऐसे भाग-भाग आऊंगे सब्सक्राइब निर्बाद हो करके आ जाते हैं तो ऐसे सब एक हो जाएंगे सारे पंथ देखिए यह था सरीत गन्य आप ही मिले सिंधूम अधाय और सत्सुक्रत के मद्द तिमी उस सचे पंथ के मद्द यह सभी पंथ ऐसे समावें जब लगपूर्ण हुए नीठीके कोची इसी वार कपड़ चातरी तब लूंगे सवसंवेद निर्धार कबिर साहिब कहते हैं मने समय धर दिया यह पत्ष पनसो पांच जब तक यह ठीक का समय नहीं आओगा ठीक माने निर्धारी समय तब तक मेरा सवसंवेद का यह वतन निराधार दिखाई देगा यह उस दिन जब लगपूर्ण हो एनी ठीक होती थीवार ठीक का यानि उन्यजदारी समय का कपट चातरी तब लो तब तक ये लोग चल कपट कर रहे हैं विचारे और मेरा सवसंवेद निरधार ये सवसंवेद में जो ग्यान लिखा जा रहा है तेरे दोरा मा बोल रहा हूं ये तब तक दो निराधार दिखाई देगे इबरे वतन अक वैसे कर रखा है अब कब आओगा वो दिन और एक अनेक हो गए एक से अनेक बना दिये काल नर नर ये पंठ बना दिये मजब बना दिये का ते पुने अनेक हो एक वो सारे फिर एक हो जाएंगे दुबारा और हनस चले सत लोग जाएंगे और गर-गर बहुत विचार हो दुर्मती दूर बहाएं और कल युग में सब एक सोई बरते सैथ सुबाव हैं कहते हैं सब तसत नाम लेंगे और कल युग में सब नर नारी सुध हो जाएंगे ये पुराई छूट जागी जैर दिखाई देगा यू कोई भी काम होगा बगवान को किसलिए ढूंडते हैं किसलिए उसक सर्ण गरेंड करते हैं कि सब दुख दूर किया करता है सब ऑँसकता है पूर्टी करता है और एसे कर देगा आप समझे नहीं सकूगे तो फिर आम नक्या एऊव्शकता फिर बगवाद करने की और फिर वि और सोई बरते सैद सुगाए सब प्यारत रहा करेंगे और कहां उगर कहां सुदर हो हर सब की भववीर सो समान समदर्ष्टी है वो समरसत कभी कहते हैं के तर डाकू ठक लुटे रे चोर और ये रिश्वत खोर और क्या फिर सुदर जो छोटी जाती है नीची कहते हैं सब एक हो गए भव भीर सब एक हो जाएंगे और वो जो पंध का परवर्टक होगा देखिए सो समान समदर्ष्टी उस सब को समान समदर्ष्टी चे देखेगा वो है समरसत कभीर गुलसत गुर्दे अपने आत्मो ये तो कभीर सागर में आपको पर्मानित हो गया कि कलियोग जो पच्पन सो पांच बीच जागा तब ये बात मेरी साची होगी दरंदास तब तक तो इन राधार दिखाई देंगे मेरे वचन कभीर सागर में अब ये निरने करना है कि पच्पन सो पांच का पूरे हुए अपने अत्मो अपने इंदू समाज में संक्राचारियों द्वारा दिये गए ज्यान को हम अथेंटिक मानते हैं अब उन्ही के अंदर पर्मानित करते हैं कि आज कलियोग कितना बीच गया अब देखिएगा एक पुष्टक है हमाले तीरत और इसके कौन है संपादक जे पी नम्बूरी उप मुखेकारियो अधिकारी श्रीबद्री नाथ के दारनाथ मंदर समिती अब यहां से हमाले तीरत पहला परकासन दोजार नो का परकासन के रंजू चकरवर्ती बामा चंडरायर रोड कलकता छेटर एबटे एक दुरवासितना गरंटसव जेपु नम्बूरी मुद्रक है ग्रीप पिंट सर्विसिज कलकता ठीक है अब इसके हम ब्यालिस परष्ट पर आते हैं यह ब्यालिस परष्ट है हिमाले तीरत नमक यह पुष्टक है यहां एक आदी संकराचारिय के जनम के विशे मताई है यह कोई सीवरेसे का एक सलोक है दोहा है संस्कर्त में सीवरेसे का इसका नुआद किया है अर्थात कल्यूग के तीनजार वरस विचीत होने पर बोद मिमान सकों के मत पर विजे प्रापती के लिए संकर्यती के रूप में आविर भूत होंगे यानि संकराचारिय का जनम जब कल्यूग तीनजार वरस बीच जागा तब होगा ये इनका बोईश्यवाणी थी और ये कब हुआ इसा मसीजी से पन सो आठ वरस पहले आदि संकराचारिय जी का जनम वादेखिए ये पुष्टक है जोतिर में जोतिर मठ और ये कहां से चपी है जोतिर में जोतिर मठ ये है अन्त विबोसित जोतिर पिठादी स्वर एवद्वार का सारदा पिठादी स्वर जगत गुरु संकराचारिय स्वामी शरी सरूपा नसरुपती जी माराद ये संरक्सक है संपादक लेखक एमेम संकलन करता है विश्मुदत सर्मा अज्धक्स अज्धात्मी कुथान मंडल दिली ये प्रेणा स्रोथ मुद्रिक पाइन प्रिंट एंड पैक्स ये वो सारा कुछी नहीं का वही है प्रकास के अखिल बारती है अज्धात्मी कुथान मंडल एक बटा बतीस सो चौतिस गली नमबर दो रामनगर्च मंडॉली रोड साध राजिली ये इनके फैक्स और फोन नमबर है इसके ग्यारा प्रिष्ट पर हम ले चलते आपको ये ग्यारा प्रिष्ट है अच्छे यहां पर क्या लिखा है आदी गुरू संकराचारिये का संक्सिर्थ जिवन परीचे हम थोड़ा सा पढ़ेंगा अपने मतलब का गुरू परमप्रागत मठों के अनुसार उनका अविर भाव किनका आदी संकराचारिये का अविर भाव काल इसापूरू पान सो आठ या चार सो चेटर वरस माना जाता है अब पान सो आठ है इसापूरू 32 वरस की आयो में की मरत्यू होगी चीश में से 32 कम कर दो चार सो चेटर ये जब तक इसा तक नहीं पहुंचेंगे तब तक ये उटे चलते है कैलक्लेशन इदर को बढ़ेंगे तो वो घटेंगे तो इसापूरू से पान सो आठ वरस पूरव सिरी संक्राचारिय जी का जनम हुआ ठीक है अब इदर से हम गिनेंगे तो इसाप जी का जनम हम सन दो हजार से काउंट करें आसानी से हो जागा सन दो हजार को आधी संक्राचारिय को कितना समय हो गया था जनम हो गया ने दो हजार पानसोँ आठ वरस सन दो हजार को और उसमे कल युग कितना बीच चुका था इन्हीं के उस समय जोतिर मठूश्तक के आधार से उसमें ऊपर से गिनेगे तो तीन जार वरस कल युग बीच चुका था और जब उनका जनम हुआ तो अब सेगने तो उस समय को जब तीन जार वर्स कल्यूग बीट गया था सन दो हजार सेगने तो पत्चीस सो आठ वर्स वो जोड़े दें उसमें तो सन दो हजार को यो कल्यूग कितना बीट गया था पच्पन सो आठ वर्स अब हम पच्पन सो पांच खोजेंगे वो कद पूरा हुआ अब पच्पन सो पांच कल्योग कब पूरा होता है तो सन दो हजार को तो पच्पन सो आठ बीच गया कल्योग अब तीन पीच से चले जाओ उन्नीस सो सतानुए में पच्पन सो पांच वर्स कल्यूग बीच शुक्या था यानि पच्पन सो पांच आगा जो सोच लो कल्यूग तो अब वो पच्पन सो पांच उन्नीस सो सतानुए का फिर क्या रहसे है परमात्मा इस दास को फालगुन सुदी एकम सन 1997 मार्च कुमे इस दास को कबीर परमात्मा में ले थे उन्होंने कहा था कि बेटा अब वो समय आ गया है डिस्कलोज कर दे इस पूरे प्रोसेस को बोलो सत्गुर्दे अपनात्मा इस दास को भी अभी पता चला है यह कैलकुलेशन मिली है अब इस दो हजार बारा में कि हम कैसे कैलकुलेशन करें कि हम कितना कल्यूग बीट गया इससे पहले दास को भी नहीं पता था कल्यूग कितना बीट गया कोई त्रेब त्रेवेण 255 व्रस पहले लेकल करते थेकर द्रेब हैग कि जिता लिखी थी कोई फच्पन्सो व्रस कहा करता था तो अब 1997 में दास को मिला था तो उन्होंने कहा था अभी मेरे मिलने का समय तो डिस्क्लोज ना करिये कि मैं तुझे मिला हूँ ये अभी बताना नहीं कुछ दिन रह से रखना फिर बताना सन 2005 में इस दास ने एक पुष्ट गली की थी बगती और बगवान उसके अंदर परमान की दिया था कि किस किस को वो मालिक मिले कैसे उस द्रशे को सतलोग को देखा वापे सोड़ा कौन से मंतर दिये तो उनके साथ साथ दास ने कहा था कि इस दास को भी मिले और इस समय मिले और एक पुष्टक है अज्धात्मी ग्यान गंगा ये सन दो हजार आठ से चल रही है उस समय से इसके अंदर भी एक चैप्टर है उसमें दिखाता हूं दास ने इसका पहले वरण कर रख्या ये ना सोचना कि अभी बनावटी बाते बना रहे हैं नहीं ये पहले से देव नाम देने का तो 1934 में में स्टाइट हुआ पिटाण में छण में इन दो धाई साल में कोई ज्यादा संगत हमारी बनी नहीं और कुछ ऐसे ही बगते उनको उन मैंसे अभी तक को सार नाम ने मिल लिया है कुछ एक तो ऐसे हैं बोले बाले से तो कहने का भाव ये है कि तब प्रमात्मा ने 1997 में में कह दिया कि अब इसको खुले दल से दे दे अब सब देख लेंगे इनको चलने दे अब देखो ये जात्मी ग्यान गंगा एक पुस्तक ये आप को पड़ने को मिलती यहां से ले सकते हो इसके 538 प्रिष्ट पे 538 प्रिष्ट पे एक ज्याय है यहां नीचे है मुझ रामपाल दास को परमेश्वर कबीर साहिब जी संवत दो हजार चंवन फालगुन मास सुकल पक्स एकम मार्च 1997 को दिन के 10 बजे मिले थे तथा सारसबद की वास्तविकता तथा संगत को दान करने का सही समय का संकेत देकर अंतर ध्यान हो गए थे इसक को अगले आदेश तक रहसे युक तरखने का आदेश दिया था किसको कि मैं तुझे मिला हूँ अभी ना बताना कुछ जिन किसे यकीन नहीं होगा तुझ उठा पड़ेगा तो दास ने फिर लिख दिया फिर आगे लिख दिया विसेस किसी को दस बताया नहीं लेकिन ये आ परमانस को कहते हैं मिला कभीर साथ का उता रहा है रेना पता नहीं कभीर साथ का उता रहा है अब दिखाते हैं कि परमेश वर कभीर जी से लेकर इस दास TAK हमारी कैसे लाइन जुड़ी हुई हैं सबसे पहले परमेशव वर कभीर जी समय बहाकर आदनिया ग्रिब्दास साहि जी ने अपना एक से स्री सीतल दास जी माराज बनाया और उनको ये कम्पलीट कोरस दे दिया, उनसे पर्तिग्या ले ली थी, आगे किसी को तु जिकर भी ने करेगा, केवल एक से सको जाने से कुछ में पहले ये दे देना, और वो स्वम्जाब कर सकता, दूसरे को नहीं बता थीक है, बगती मारक पर लगा रहे, पर मातमा की महिमा की वानी का पाठ करने से, और धर्म पून करने से, उनको मनुस जीवन मिल सकते हैं, लेकिन पाप भी साथ भोगने पड़ते हैं, ये इतना लाब उनको जासे मिला, क्योंकि इसको छुपा के लियाना था, इस मूल ग्य को मिला नहीं इनका क्या होगा तो प्रमात्मा कभीर जी ने ध्रमदास जी को पहले अपने सामने बेज दिया और जीवित समाधी दे दी इसको अक्तू नकलाड़े तो मरे ओनाम निया परगे टोने दिया और स्वयम उनके पूत्र चूडामणी जी को कभीर प्रमेश्वर जी नहीं दिखिए दी उसको आगए पांच नाम ही देने का दिकार दिया आगे चलके यू टक्सारी पंध आपको दिखा कभीर पंध में तीसरा चौथा पंध है टक्सारी उसमें छटी पी डी तक तो वो ग्यान ठीक चला पांच जमी तक ता पांच नाम वाला भी तो दास काई दिया कि तू नाम तो देता है ये इन माविशनों में इसाले कम लोगे बात करो तुम सतलो के नहीं ये नाम ठीक नहीं कभीर सागर में लिखा है अदी नाम अमर नाम पात अले सुप्शन दू नाम यह अंदसका काम यह बात नाम अब वो शुरू करवा दिये वो गरीबदास जी के बाद सीतल दास जी माराज गाउं बराना जिला जजजर वरतमार में उनका एक छोटा सा समाधी आसर बना हुआ है यह देखिएगा यह बक्ती बहुत नामा के पुछते कैस में आपको हमने इस सारा चपवा रखिया है यह देखिएगा मेरी गुरु पर नाली बंदी छोड कभीर साहिब जी माराज कासी उत्तर प्रदेश क्योंकि सत्गुरु भी थे कभीर परमाराथमा लेकिन परमाराथमा भी थे सितल दास जी संत जान दास जी संत राम डास जी इनके चेले ब्रम संत ब्रमानन जी कृनफा में और ञुकरला ग्रुजिँ गौपालपुर रण सनि पत रिया ना में करकोद्दा के पास संत राम देवानंदी महाराज तलोंडी वाइफ रोजपुर पंजाब में और ये गार माय दास राम पाल दास यहां तक हमारी परनाडी सिधी जड़ी है पुनात्माओं ये जितने पुनात्मा संत मैंत हैं पुनकर्मी पराणी हैं और इनको कार्ल ने स परचों को मिसगाइड करने के लिए और वो पूरो जनम की पुनकर्मों से प्रीपोरोन होते हैं और लास्ट मैं उनके चारदर ठीक नहीं होता पिछली बैटरी जब तक चले चले पुन और फिर आगे इनकी बगती ठीक नहीं होती फिर स्विम दुरुगती को प्राप्त हो वानी थे काल के फसगे और उन्होंने सनुनी सो इकतर में इस दास के बारे माकास वानी की थी कि वो एक महापूरुस आवगा देखो थोड़ी सी पढ़ेंगे जब अच्छा लगेगा एक है यह जैगुर्देव की वानी पुस्त का भाग दो और यह है श्रीमो तुलसी दास दी बाबा जैगुर्देव जी माराज परमसन तुलसी दास दी माराज और इसके चेले के हैं विश्वों को शानती नीशे मिलेगी मिलगी शानती दूना बिगड़ गया काम अब यह है जैगुर्देव की अमरवानी साकाहरी सदातारी बालसंग से संकलित प्रकासिक दिव्या सर्मा 88 साकेत कलोनियम मुथुरा उत्र परदेश मुद्रक है अर्जेंट प्रिंटर्स पुराना बस्टेन मुथुरा उत्र परदेश इन्होंने पहले इसके 69 प्रष्ट पर चलते हैं यह है इसका 59 प्रष्ट इसने 28 अगस्त 1901 के एक आका स्वानी करी तुलसी दास जी ने जैगुर्देव पंद के परवर्तक ने महापुरुस का जन्म भारत वर्ष्ट के एक छोटे से गाउं में हो चुका है 1901 को और वहे व्यक्ती मानुवितियास का सबसे मैतो प्रुन व्यक्ती बनेगा उसे जन्ता का इतना बड़ा समर्थन पराप्त होगा कि आज तक किसी को नहीं मिला है वहे मापुरुस नए सिरे से विधान को बनाएगा और वहे विस्वे के संपुर्ण देसों पर लगव होगा उसका एक जन्डा होगा उसकी एक बासा होगी 28 अगस्त 1901 को इसने ये परवचन कर दिये फिर सर्दालों ने पूछा वगवान जब वो आ लिया है माराजी तो इसका पता है बता है जो बहुत पीछा पड़ी दिये तो फिर इन होने देखिएगा 7 सितंबर इसके 50 प्रिट पर लिखा है इसाकारी पत्री का 7 सितंबर 1971 को इसने वविशे वानी बोली देखना वह आवतार जिसके विशे मठाई सगस्त 1901 को इसने वानी की थी वह आवतार जिसकी लोग पर तिक्सा कर रहे हैं वह 20 वरस का हो चुका है इस दास का जनम रामपल दास का जनम 8 सितंबर 1951 को हुआ और 7 सितंबर 1991 को यह दास पूरा 20 वरस का होके 8 सितंबर को जो है 21 में वरस में लग गया था यह 7 सितंबर 1900 की कहत्तर को यह दास 20 वरस का हो चुका था वह आवतार जिसकी लोग पर तिक्सा कर रहे हैं 20 वरस का हो चुका है और है यद ही उसका पता बता दूँ लोग पीछे पढ़ जाएंगे अभी उपर से आदेस बताने के लिए नहीं हो रहा है मैं समय का इंतजार कर रहा हूँ और सभी मातमाओं ने समय का इंतजार किया है समय आते ही सब को सब कुस मालूं हो जाएगा अपने अतमाओं सन 2011 में दासने सतसंग करके इनके साथ अज़ात्मी ग्यान चर्चा के मादम से भी सादना से लनवाड़ों ने यह सत्रे कर दिया था कि यह पुनकर्मी प्राणी सन 1971 में इसकी दिवद्रिश्टी काम कर रहे थी क्योंकि इसकी बैटरी सारज थी पिछले पुनकर्मों से आगए यह 500 नामकाल के जाब कर रहे था वो कोई बगती थी नहीं तो 2011 में दास ने यह कहा कि यह थी आज इसकी दिवद्रिश्टी काम कर रही है तो यह बता दियो वो कौन है वो कौन है वीस वर्सका था उनी सोई कहते रहे इसको बता देना चाहिए कि बरवाला मारे हर्दाव वाई लेलो नाम जाउत कर लान कर वालो लेकिन उस समय यू फ्यूज़ो लिया था इसकी बैटरी डिस्टारद वो चुकी थी वक्ती खत्म हो गी थी और गलक कमरे हाथ पर इसके जिंदा लास लिये फिर रहे थे इनको और जब इसके जून ही रहेंगी तो दो तिर मिना बाद से काल ले गए इसने उठा गए या थ इसके लिए सुवसर दिया था दाताने कि अपने भार मुक्त हो जाता और प्रमातमा के बच्चे असानी से आगए इसके कहते ही सारे मान जाते विस्ता लोग पहले से कहा करते थे और इवागे एक दम सारे समझ जाते लेकिन इसने उस बात पर असर ने किया इसलिए यू कु तो ये भी क्रेडिट यू नहीं ले सके हैं तो पुनातमा एक नस्त्रे दमस्की आप भूशे वाणी पढ़ कर देखना इस दास के लिए कबिर साब कहते हैं आपनी महिमा आप बखानी मारे बारे हम कोई दूसरा बतानी आनी कोई भी आप आरती आप साथ आप किंगर आप आप ताल धान दन कहरा आप नचाफ देखनार के कि विरस यारती गाउं आप आप मद्दे आप समाओ तो आप बतानी पड़े हैं यह सारी कानी वै कौन हो मैं कौन हो कहा है कैसे लावगा अब जैसे इन बवी से वकताओं का ता काम इतना है जैसे कोई खगोल बगोल का गया और यह बता दे कि अभी परसों च्छे बज़ के 35 मिंट परसों यह उद्य होगा और वो ना बताते तो भी उना था क्योंकि विद्धान है तो इन होने बता दिया अच्छी बात है कि वो ऐसे ऐसे है ना तो परमात्मान जो पहले कह रहा कि जो सन तेरा सो अठाणों में कभी बगवान आये थे तो 120 वर्च रहे थे 1518 हम गए थे उसी समय कह दिया था कि ऐसे ऐसे होगा उसका वचन था जिसके वचन से सब बर्मान घूम रहे उनीके वचन से आज पूरे विश्वे में यह शांती फेल लगी सारा संसार बगवान कभीर जी की वगती करेगा गर गर में आज शांती होगी और सब को इतने सुख होंगे आप सोच भी नहीं सकते तो उस पर मातमा का विद्धान था यह ना बताते तो भी यूद्धिंत आनाए था बोलो सद्गुर्दे अपना अत्मों सभी इस समय के विशे में जो वरत्मान में समय चल रहा है अब बात चल रही है संसकार की कि परमातमा अपने भक्तों के संसकार समाफ्ट कर देगा और अपने कोटे से फिर उनकी पूरती करेगा तो फिर हम भक्ती भी कर सकते हैं परमातमा की सिवा भी कर सकते हैं और अपने मोक्स भी प्राप्ट कर सकते हैं अब जैसे आपको बहुत बार इस समय के विशे में और इस दास के विशे में बहुत सी बविशे वानियां भी ऐसा अनमोल्ड समय है पुन्यातमाओ, बगवान ने तो निरधारित कर ही रखा है, 600 वर्स पहले, वैसे तो परमातमा ने पर्थम सत युग में कह दिया था इस काल से, के चौथा युग जब कल युग आई, तब हम अपना अंस पठाई, हम अपना दास बेज जेंगे, और फि कल युग बीतता है, 555 जब ये वचन मेरा होगा साचा, कौनसा के मैं सच अपना अंस बेजूँगा, ये वचन के मैं अपना अंस बेजूँगा, और सारी सिरिष्टी नाम लेवाएगी उस मेरे दास से, और सब का कल्यान होगा, सब का मोक्स होगा, और फिर बता है कि कल युग बीत जावे जब एता, यानि पच पन सो वर्स बीत जागा जब कल युग, सभी पराणी परंपुरस्पद चेता, सभी पराणी उस परमात्मा के उस परंपद के जानकार हो जाएंगे, कौन से के, गीता अध्धाय नंबर 18 के स्लोक नंबर 62 में, गीता अध्धाय नंबर 15 के स्लोक नंबर 4 में, कहा कि अरदुन तु सर्वा भाव से उस परमेश्वर की सण में जा, उसकी करपैसी तु परम सांती को, और सनातन परम धाम को पराप्त होगा, सासवत सथान, कभी नाच में ने आने वाले को सासवत सथान कहते हैं, उसको सतलोक कहते हैं, लोक माने धाम सथान, गीता जाय नमर 15 के इस लोक नमर 4 में कहा कि तत्व दर्सी संथ की प्राप्ती के उपरांथ, परमेश्वर के उस परमपत की खोज करनी चाहिए जान जाने के बाद सादक, फिर कभी जनम मर्टू में नहीं आते हैं, तो यहां बता है कि जब 5500 वर्स बीचता हैगा, आम नास तक पता है नहीं था, सत लोक भी को इस थान है, और यह राद दा सवामी ओले दन दन सत गुरु वाले यह, सत लोक करे दिन खकका, नहीं पता था, ओए सत नाम, ओए सौर नाम, ओए सौर सबद, ओए सत परुस, और खकता इनको बता, तो हम ने परंपद का कभी सुना भी नहीं था सत लोग के बारे और आज बच्चे बच्चे के मूँ पहु गया, बच्चे बच्चे की जुबान पे सत लोग सच्कंड जावाँगे, जैसे दास मिल रहा था बच्चों से संगत से, एक छोटा सा बालक अपनी विमानाने वाला है, तो यहां काया कि सभी प्राणी परमेशवर के उस परमपद की परिचीत हो जाएंगे, तो उसी के विसे हम एक फ्लोरेंस नाम की बउशा वक्ता अमेरिका की थीर, वो भारत के संथ के बारे मगुनगान कर रही है, नास्त्रे दम्स फ्रांस का रहने वा आला था, वो भी कहता है, वारत में एक महापरुष संत आएगा, जो पूरे विश्वर को सचा ग्यान देगा, और एक सबत समाज की सथापना करेगा, विकार रहीत होगा, आपस में बुराई नहीं रहेंगी, लडाई नहीं रहेंगी, तो उसी के संबंद में थोड़ी सी औ और सुनाते हैं आपको, एक ये पुष्टक है, पुराणी सी हाथ लगी है, किसी बगत का है, इब हमारे बगता खुजी होगे, उनको कहीं पर भी कोई सुराख मिलता है, उनको पता ही लग जाता है, ये किसके विशे हम बोल रख्या है, अब नास्त्रे दम्स की बविशे ब कोई किसी पर सेट कर रहा है, कोई किसी पर कर रहा है, वह पूरी होई नी सकती, अब आथी के कपड़े को, अस्तर को, और दोटे बदर कर देखा है, कीता होगा हो, वो ता आथी बाए फेटो हगा, वो जिसका है, ये देखियेगा, यह एक पुष्टक है, एक पुरानी फटी पुरानी सी है, कितब यह देखो, युग निर्मान की सुनिस्ति संभावना, यह तो इसका नाम है, टाइटल है, लेखक है, इसका बलरांग सिंग परिहार, प्रकासक है, युग निर्मान योजना, गायतरी तपोग भी मत्वरा से, हैं, सितना है उल्लेख है, इसका जएदा आगे नहीं लिखा, यह ङत अएल Streff, यह देखेगा, परिष्ट नंबर 19 पर, यह परिष्ट नंबर 19 है, इसके परिष्ट नंबर 19 पर, यानि 19 पर क्या लिखा है, कि सवधेन्ता, यानि आजादी के चार वर्स बाद, एक सकती, साल द्धार्मिक संस्था परकास में आएगी और सारे संसार का उद्धार करेगी उद्धारक इस संस्था का स्वामी संचालक होगा अब यहां यह क्या है कि किसी एक बविश्य बानी है हंगरी नाम का कोई बविश्य वकता था उसकी ली है इसने अपने पुष्टक चार की है अपने ही साब से इनोंने उस पर सेट कर रहा खिये इसका अर्थ ये था कि 1904 में बारत सोतंतर हुआ उसके चार वर्स बाद दास का जनम होया 1951 में इसका अर्थ तो ये बनता है कि स्वादिन ता कि चार वर्स बाद 1951 में एक संत का जनम होगा दो धार्मिक संस्ता को ऐसी बना जो पूरे विश्वय का कल्यांड करेगी यहां थोड़े सी अकड़बर कर जाते हैं अब और दिखाते हैं यह देखिएगा यह तेईस परिष्ट पे है यह तेईस परिष्ट पे यहां लिखा है इस संग्ठन का स्वामी संचालक कोई गरस्त वक्ती होगा अब तक दुनिया मैं सबसे बड़े विचारक के रूप में ख्याती प्राप्त करेगा वह विक्ती समाजिक उत्रदाइतों से लेकर संसार के सब देश सांतिपुरुन कैसे रहें उसकी यह विवस्थित आचार संहिता तयार करेगा उसके जीवन भरके संग्रित विचारों को यह जी एक पुष्टक में लिखा जाए तो बहुत बड़ी पुष्टक बन जाएगी इसका अर्चिये है यहाँ एक 39 प्रिष्ट पे देखिएगा 29 प्रिष्ट पे एसिया के किसी देश संभावता भारत वर्ष में एक नमर गरामिन प्रिवार में एक महान आत्मा ने जनम ले लिया है जो एक महान अध्धात्मिक करांती का सुतरपात संचालन और नियंतन करेगा इसके पीछे किरियासिल आत्माओं की सक्ति होगी जो संसार की वर्तमान विक्रिक प्रिष्टिशियों को बदल डालेंगी 1999 में ये क्या बोला गया है कि एक ऐसे व्यक्ति ने जनम लिया है जिसकी अकेले ही उत्पादित सक्ति किसी भी सक्ति संपन रास्टर के बराबर होगी वह एक बासा एक संस्कृति एक धर्मुक की आचार सहीता सर्जन करेगा यह देखिए का 43 प्रिष्ट पे यह लिखा है कि दिव देधारी पुरुष ने जनम लिया है वे सब के मन में परसंता बरेंगे दुनिया बरके कश्ट दूर करेंगे अन्याई और अत्याचारियों को भीवट ठीक करेंगे रात्री के पर्थम पहर में जब मैं प्रगाड निंदरा में होता हूँ तो सौपन मैं एक दिव पुरुष को देखता हूँ किसी जलासे के निकट बैठे हुए इस योगी के मस्तक में दोनों भाओं के जा मिलती है तो उसके अर्द चंदरमा के दरस होते हैं उसके बाल सफेद हैं सुबर वेश वूसा है या निशादान सुंदर गोवरन गोर है गोरा कलर है तथा पैरों में चरम विहीन पाहन यानि पादुकाएं हैं बिना चमडे की जूतियां पैनता है आज तो हमने पूरे अन्याईयों कोई बैन लगा रहा है कि चमडे की जूतिया तुमने पैर नहीं है नहीं मैं तो पैर हूँ ठाकिते अब देखिए गाइस के प्रिश्ट नंबर सेवन्टी टूप है क्योंकि हमने इसके साथ साथ सथसंग भी सुनाना है आपको जो कि संसकार के उपर बात चल रही थी उसका कुछ भी से इसमा आपको समझाएंगे इसके बैतर प्रिश्ट पर देखिएगा यहां लिखा है कि इतिहास के एद्वित्य मापुरुष के बारे में नास्ट्रेट डमस ने भी कुछ संकेत दिये है उसके मस्तक में चंदर्मा होगा वेस वुसा बहुत साधी होगी यानि लाल पीड़े कपड़े नहीं होगे उसके लंगोट लंगाट बांद गानी गुमगा दो विवा होंगे दो पूत्र होंगे दो पूत्रियां होंगी अब यहाँ इसके उपर थोड़ा सा आपको संसकार का भी बताऊंगा कि जैसे इसने लिखा है नास्त्रे दमस जी ने कि उसके दो पूत्र होंगे दो पूत्री होंगी दास के चार संतान है ऐ जिटिज और जो यह मविसें वक्ता होते हैं या दारसनिक होते हैं इनको जो भी होना है जो भगवान नर्दारित कर रह backyard वो ही देख सकते हैं अर्दारित करनिया भगवान है वो उसने गटाबड़ा भी सकता है जो समयाने पर वो उसकी अपनी मوج होती है इसमें लिखा है कि उसके दो व्युहा होंगे तो पुन्यात्मों प्रमात्मा ने संसकार काट दिया दास का दो व्युहाओं का संसकार था होगा था जो बगवान ये देख रहे हैं तो गलत थोड़ी देख रहे हैं और चार संतान का भी संसकार था, वो चारों उत्पन भी होगे, अब उत्पन होने मातर से बात नहीं बनती, आगे इनकी परवरिस, इनके विहाब, साधी, तो बहुत लंबा कारिये था, बहुत बड़ा रिन था हमारा रिनका, तभी तरह उस संतान रूप में मेरे पास आए, इनके साथ ही रह करके इनका लेन देन करना था, फिर पर मातमा ने उनका लेन देन तो खुद किया, और दास को अपने सर्ण में लेकर, ये दास, जुनियर इंजिनियर, जेई की नोकली करता था, अर्याना, सिचाई भी भाग में, और ये भी ना कोई सोचा किसी का वरम होज पर मांगनियां खाणियां था, इसलिए वो छोटी जिया गए, छोटी नोकली ना, दो रोटी वड़िया मिल रही है, तो कहने का भाव ये है कि पर मातमा ने दास को अपनी सर्ण में लेकर, एक बड़ा लड़का, एक बड़ी लड़की का क्यों व्युहा व्युहा किया था दो बच्चे पढ़ ही रहे थे, उस समें दास प्रमातमा के सर्णोम लगया था, नोकरी जाग करें, और वो बच्चे आज अन्ने से कम नहीं हैं, यानि मालक ने उनको औरों से भी, के एक्विलेंट ही उनकी प्रवर्स करके, जो दास ने करने से वो बगवान ने करीब मेरा संसकार काइट दिया, ना महीं नमल जा रहे था, फिर आप तक कैसे पहुचा पाता, इस अन्मोल ग्यान को, और दूसरा था व्योहा का, और यदि दूसरा व्योहा हो जाता तो मैं वही लट पट रहता, फरमातमानों भी केनिसल कर दिया, अब जैसे क्या बनती एक चुटकल से, कोई संताना थी, बड़े वाली के, तो कुछ दिन के बाद वह आपस में जगडा बहुत करन लगी, तो दोनों के मायके वाले आकर के उन्होंने क्या फैंसला किया, वही ऐसे नहीं, इनको अलग-अलग कर दो, एक को उपर चुबारे में, इस दूसरी को नीचे, ठीक है, फिर उनका जगडारे ने लगया कि एक कहती है कि मेरे पास कम आता है, नीचे रोटी खाएं जाता है, फिर वो जगडा में टाया, और दोनों के मायके वाले फेरा गे, उन्होंने कहा भी ऐसे करो, एक दिन इसका यहां पर खाना खाएगा, एक दिन उपर, एक दिन नीचे, उन्होंने कहा दिया वी पर्थम एक कमने ता नीचे, अर्जवितियान उपरे, तर्तियान नीचे, चतूर्तियन उपरे, ऐसे खाएगा, ठीक है, एक दिन क्या हुआ, वो छट और सात्यम कठी होगी, अब जो ही वो दर्वाज्य में आया, नीचे वाली उड़े पकड़िया हाथ है, उपर वाड़ इन दूसरा पकड़िया, उसने खेंच के लेगी उपर ने, जिनने हमा गए, फिर वा बाग के लाई नीचे गशीठ के उसने, अगनाद सात्यम है, वाकए छट है, उसके गोड़े फोड़ दिये, रियर्शल करेके, तब उन्हात्मा उड़े हो जाते ये दो भी वह इतने बुरे बताए हैं कि एक बार उसी व्यक्ति का चोरी होगी, चोर पकड़ लिया, पंचायत होगी, पंचायत में फैसला होया भी जिसका दनजा रह हुए बतादे इसको क्या सजा दें, और जिसके दो ब्या हो रहे चो दुखी छक्क्र थाए नो बहला इ या चट साथम कठी होगी जोब देखूंगा इसने तो या चट साथम के चक्कर में ये मालिक ने ये संसकार दास का चैंज कर गया मासा गटै नतिल बदै विदना लिखे जुलेख साच्चा सत्गुरु मेट कर उपर मार मेखूंगा अब इतक आप ची को बहुत सी बविशेवाणियां रूबरू कराई हैं उनी के साथसथ और भी बहुत सी बविशेवक्ताओं की बविशेवाणियां हैं तो इस दास के ऊपर खरी उटरती हैं उन में से एक है कि उस शाइरन्स लाइन की माता तीन सिष्टर होंगी तीन बहने होंगी तो दास की माता तीन बहने थी अब आपको दिखाते हैं एक किसी वेब साइड से भegtों ने निकाला क्योंकि अब सभी भagट यही देखनें पर लगे हुए हैं कि यह बविश्य वाणियां किसके ऊपर खिरी उतरती हैं एक वेब साइड से यह निकाली है यह आपको दिखाते हैं देखिएगा ये है शिर्चिंग साहरेंस लाइन येक वेब साइट से निकाल लिया है नाश्त्री दमश ए फैमेश नेम रिक्वार्ड नो इंट्रोडेक्शन ये हैड प्रेडिकेटिद अबाऊट नेमोरियस इवेंट अफास्ट प्रेजंट और फूटर अब इसमें आगे क्या लिखा है ये है सेंटरी सेंटरी नमबर दस क्वेस्टन नमबर 75 में क्या लिखा है अब इसमें क्या होता है कि ये तु है मूल लेंग्वेज नास्टरा डमस्की और इसके अनवाद करने वाले अपने हिसाब से इनों ने किया है इनों ने कोशिस की है कि हिंदुस्तान के अंदर इसमें आगे लिखा है कि जिस देश का नाम एक सागर के समुद्र के उपर होगा हिंद मा सागर उस देश का नाम वो होगा यानि हिंदुस्तान और फिर ये बता है कि वो उस स्थान पर जनम लेगा जहां पर पांच दरिया बेह रही होंगी फायवरी वर्स सन पंदरा सो पच्पन में नास्त्रे दमस्जी ने ये बविश्य वानी की है और उसके बाद की बताई है कि सन दो हजार च्छे में एक हिंदु नेता अचानक परकास में आवगा उस सिमें उसकी आयूब पचास और साथ वर्स के बीच होगी इस दास का जनम आठ सितंबर सन उन्नी सो इकाउन को हुआ ठीक दो हजार च्छे में ये दास पच्पन वर्स का था उसके बाद और भी बहुत सी बविश्य वानिया उन्होंने की हैं की वो एक ऐसा ऐसा ज्ञान डिस्कॉबर करेगा जो एद्वित्य होगा ये देखेगा वल्ड विक्टोरियस संत दा प्रफेशी ओफ नास्ट्रादमस अबाउट संत रामपाल जी ये बता रखा है कि पहले उसकी बहुत सी प्रफेशी सिद्ध हुई है बारत में पर इंद्रागान डीजी के बार में भी हुई है फिर लिखा है यह लिखा है इन दा एंड ओफ सेंटरी पांच अफ दिस प्रफेशी एंड इन दा बिंगनिंग ओफ सेंटरी छे यानि एक सेंटरी उसने दो हजार के बाद दो हजार पांच के बाद दो हजार छे सन है नास्तरी दमस has written that from today i.e. पंदरा सो पच्पन A.D. exactly 450 years later i.e. in year 2006 a Hindu संथ सायरन will appear i.e. he will be talked of the whole world at that time the age of that Hindu religious son siren will be between fifty and sixty years और दिखाते हैं making everyone follow the same rule regulation and discipline he will bring them on that rupat I.e. in नास्तरी दमस prove one thing indisputably that that siren any religious leader will discover a new knowledge he will neither be Christian nor a Muslim nor a Jew he will definitely be Hindu he will be more intelligent than the former religious leaders and he will be envisable नास्तरी दमस जी ने बताया है कि वो एक ऐसा ग्यान डिस्कवर करेगा दात्मी ग्यान जो आज तक किसी भी संत साधू ने नहीं बताया होगा और वो अध्यात्म मार्ग में पूरव के सभी संतों से ग्यानवान होगा देखियेगा ये century number one century number one question number 76 छी अत्र में that the three sisters will have the name of destiny इसका इन वाद भी किया है स्वेम ये this prophecy gives the sign about family members mother of siren's line are three sisters who will have name of destiny the original water color image 44 made by Nostra Dhamas shows three sisters who will have name of destiny one of them wearing black cloths mad like angel by Nostra Dhamas is the mother of siren's line कहते हैं इसका वहाव है इसमें लिखा है कि Nostra Dhamas ने उसी से में ये चित्र बनाए थे और इसमें जो काले पैनी होई है कपडे और जिसके ओपर एक अलग से sign दिया है ये है उसकी माता इसे सिद्ध हो गया कि उस सायरस लाइन की यान उस धार्मिक नेता की अध्यात्मिक गुरू की माता तीन बहन होंगी इस दास की माता तीन सिश्टर थी तीन बहने थी माता अभी भी जीवित है दो एक्सपायर हो चुकी है माता जी क्या सुबना में आप जिका अंद्रो देभी माता जी कौन से गाउन से आप दमकन खेडी माता जी आप कितने भाई बहन है शेवान भाई तीन बहन है तीन बहन है तीन भाई माता जी आपकी जो तीन बहन है उनके क्या क्या नाम है आपड़ी लेचमी, मेरे ना अंधरादे भी उसका है प्यारी यह देखियेगा यह है सेंट्री सेंट्री नंबर छे और क्वेस्टन नंबर सताइस इसमें क्या लिखा है कि विदिन दा इज लेस और फाइव रिवर्स तो वन इसका उन्हें नीचे अनवाद किया है अनौदर साइन फाइव रिवर्स तो वन इस दा पंजाब सेट ओफ इंडिया वेहर फाइव रिवर्स फोलोज एंड इट इस नेम्ड ओन दा इवन सेंचरी दस क्वेस्टन पिशत्र में प्रोज यह तो यह कहना चाहा है इसने के अनौद करता जैसे गीता जी के जो मूल पार्थ में लिखा है उसका अर्थ कुछ और है अनौद करता उसमें जैसा भी उसकी अपनी बुधी कहां काम कर रही है उतना ही बता रहा है अब इसमे उसने यह कहा है नास्टरेडवतो मसेने अपनि पढ़ा पढ़ा था that कि सन दो हजारचे में वो सायरंस长 सायरंस सायरंस बाइन को इनोंने आगे बताया है। उसका अर्थ क्या बनताह सायरेड माने पूरे विश्वय का और सलाइन का अर्थ लिखा है इसके अंदर के एक चांद का देवता यह गृट्व भाहषा लेंगवेज का वर्ड है सलाइन यानि एक सुन्दर परकास सीतल परकास का देवता यानि सब को अच्छा ग्यान भाही चारा बढ़ाने वाला यथार्थ ग्यान देने वाला जो देवता यानि एक महापुरुष उसके विशे में सलाइन सब्द का ये अर्थ बता है अब इसमें क्या लिखा है सन दो हजार छे में उसकी उमर पतास और साट के वीच होगी यानि पच्पन वर्स के आसपास होगा आगे क्या लिखा है देखना ये पांच रीवर के बारे बताया है जहां पांच दरिया बहरी होंगी ये देखिएगा साइरन स्लाइन का भी नोने डिफाइन किया है इसको विसलेशन किया है साइरन एटरम यूजड इन फरेंस एट दा टाइम ओफ नास्टरादम्स फोर हॉल यूनिवर्स यानि पूरा संसार के लिए एंड एंसलाइन न इस नेम ऑफ ग्रीक गोड़ेस ओफ मून यानि सलाइन जो सब्रेशन किया है यह एक चांद की देवी के विशें किया है यानि एक देवता के बारे मिशलेशन किया है इसलिए विश्रकम्स अच्छुड इत्म्स आंल, शाइंब्त मिन पूरे विश्व क वो एक विशेष ज्यान परदान करने वाला देव महापुरुष अच्छी आत्मा, गौड़ माने अच्छी आत्मा, नाश्ट्रे दमस्की वविशे वानी को इनोंने ट्रांसलेट किया है, वो इस परकार, देखिएगा, पंजाब, the word पंजाब, is a combination of the Indo-Iranian words, पंज 5 and आब माने वाटर, थस the land of five rivers, the five rivers are the tributaries of the Indoos river, नेमली चनाब, जहिलम, रावी, ब्यास, एंड सतलुस, इसका कहने का बाव ये है, कि जिस state में, जिस सत्थान पर, पांस दरिया बहती हों, वहां पर उसका जनम होगा, और पुन्यात्माओ, भाही बाले वाली जनम साक्षी में, आप जी ने पढ़ा था, कि एक समय, श्री नानक देव साहिब जी के साथ, बाला और मरदाना, बगत परलहद के लोक में गए, तो वहां मरदाना के पूछने पर, बगत परलहद ने बताया, कि यहां मेरे इस लोक में, केवल तीन महापुरस आ सकते हैं, नमबर एक, परमेश्वर कबीर जी, वो आ चुके हैं, दूसरे यह नानक देव जी, और एक और आएगा, फिर ना यहां कोई पहले आया है, ना आगे आ सकेगा, और जो यहां मेरे लोक में और आवेगा, वो इन ही महापुरसों जैसा महान होगा, परमेश्वर कबीर जी जैसा, और सिरी गुर्णानक देव जी जैसा, तो मरदाना ने पूछा, कि कब आएगा वो, और किस पर्च्वी पर आएगा, किस धर्थी पर आएगा, तब परलाद बगत ने कहा कि नानक साहिब जी के यहां से जाने के बाद सेकड़ो वरस की बाद आएगा और पंजाब की पर दर्टी पर जर्म लेगा फिर मरदाना ने पूछा कि कबीर जी तुलहा थे नानक जी खत्री है वो कौन सी जाती से होगा तो परलाद ने बताया कि वो जाट जाती से होगा एक बार फिर पढ़िए भाई बाला वाली जनम साकी आपको कलियर हो जाएगा नानक साहिब जी के साथ मरदाना जी एक बार परलाद जी के लोक मच लेगे दो यहां से लग लाकों किलो मेटर है यह देखिएगा यह वही जनम साकी है भाई बाला वाली यह जनम साकी है भाई बाला वाली यह आपको पहले भी दिखाई थी अब इसके आपको दिखाते हैं दो सो बहतर प्रष्ट पर प्रलाद वग्द ना लगोश्टी दो सो बहतर प्रष्ट पर परलाद वग्द किया जब नानक साइब जी मरदाना और बाला वहां पहुंचे परलाद वग्द के लोग में परलाद वग्द किया नानक तपाजी तैनु कल्यूग विच राम जी ने बड़ा वग्द कीता है अत्या आपके संजोग आपकी संगती से बोतियां का उपकार होएगा तेरी शिरी नाम ने वड़ी नदर खोली है तेरा वड़ा प्रताप होएगा इस कुल्यूग विच अग्गे कबीर भगत एथे आया है अब देखो बिना ग्यान के बगवान को तो भगत के रहा परलाद जी कबीर भगत इथे आया है यहां पर आया है आते जा आपको करताने आंदा है यहां बेजा है भा मर्दाने आंदा है ता मर्दाने पूछिया परलाद भगत नो पूछिया है भगत जी तूसी भी वड़े भगत हो आते तेरी राम जी ने वड़ी नदर खोली है भगत जी एथे होर कोई भी पहुंचिया है कि कबीर अते नानक तपाजी ही पहुंचिया है तां पर लाद भगत बोलिया भाई नानक तपे पासों पूछ ले और भी आवसी के ना आवसी या कोई और आओगा के नहीं आओगा कोई तां भगत मर्दान ने किया जी तुसी वड़े भगत हो अगली ते पिछली सब आपनों सत जुग थी सुत युग तक आदी लेकर मालूम है तां पर लाद भगत ने कहा कि सुन भाई इस जीहा कोई होएगा तां एथे पहुंचेगा यानि नानक जी जैसा कोई होगा तो यहां पर पहुंचेगा होरस दा एथे पहुंचन दा काम नहीं होर आगे वड़े वड़े भगत होए हन अते होण गे पर पहुंचेआ कोई नहीं तां फिर मर्दान ने पूछिया जी उ कद होए सी और किते नेडे जुगविच होसी यानि वो कब होसी और को नेडे तेडे होगा या नजदी की होसी तां पर लाद भगत किया सुन भाई कल युगविच होएगा और जद नानक तपा सच्छनद जावएगा तां उस्तों पीछे है यह लिख्या सोवरस प्रिया लिखना ओं यह लिखना ओं यान बोला था उसने सेंकड़ों वरसे और बद राद यानों ने वां प्र सोव लिखना था इसमें पर प्रमातर्य मातरा हुति ती सुन हो जाता सब्सक्राइब करें देख जाए रोगने सब्सक्राइब कोई नहीं आ सकता ता मर्दाने पूछिया जी तीन केड़े हन तांपर लाद बगत की हा भाई आगे कबीर होया है ते ओन नानक तपा हुआ है आते फेर उखोसी ता मर्दाने पूछिया जी कबीर जुलाहा विए आते नानक खत्री हुए आते जी ऊ किस वर्न हुएगा वो किस वर्न विच हुएगा याने किस जाती से हुएगा तहिकिस दर्थी पर हुएगा। और केडे सहर था पर लाद बगत किया भाई पंजाब की धर्ती थे और वर्ण जट वर्ण होगा यानि जाट जाती मोगा और सहर बटाले यो बर्वाले का बटाला लेख जेन यो था बर्वाला बर्वाले में उसी अब इसमें सफष्ट कर दिया केवल तीन ही होंगे इस पर इस राज को जानने वाले एक तो बगवान सुम आए थे कबीर परमेश्वर अब उनको तो कोई समझ नी सकया वो तो परमात्मा थे ही फिर नानिक साहिब जी को उन्होंने ये ग्यान दिया उन्होंने तो परलाजबक्त ने सफष्ट कर दिया कि वो कौन कौन यहां आएंगे और ये भी सफष्ट कर दिया कि वो जाट जाती में होगा इन बटाला लेख दिया वो बर्वाला में उसका जो परचारक सेतर बर्वाला होगा ये बर्वाला आपके समक्स है बाकी बटाला के अंदर कोई भी जाट संत नहीं हुआ जो नानक साइब जी के गुड रह्षयों को समझ सका हो इती सित्व आप जी को एक बात यहां और जिहान लादो कि जिसमें दासका जनम हुआ मुझ दासका आठ सित्वर उन्नी सो इकाउन में उसमें हरियाना और पंजाब एक ही प्रांथ पंजाब प्रांथ था इसलिए भगत परलाद ने और नास्त्रे दमसिल जी ने यही कहा है कि उसका जन एक हम वहां उस ऐस्थान पर ऑगर होगगा जहां पांच दीयो मेरी होंगी यहनि उस पर उसक्षीया नाम होगा पंच द्रियाओं के पंजाब तो इनी सु शेचिट में विवा जन ह trips पंजाब का उनी सु शू चेचिट में हरीयान आप का है जिसमें दासका जनम हुआ उस म ये पज्जा प्राम्था ये ब्रहम्ना ना हो ये संका नाउत्पन हो इसलिए यह सफ़ष्ट करना आनिवारिये समझागा। पुन्यात्माओं ये उन पुन्यात्माओं के लिए एक दर्ड विस्वास पैदा करेगा जो ग्यान दासाथ को देना चाहरा है क्योंकि यहां इस संसार में है जब भी प्रमात्माओं आए है या अपना कोई दास बेज्जा है उन्होंने अपनी जानकारी अप बताई है परमिश्वर कबीर जी कहा करते हम ही अलक अला हैं कुत्ब गोस और पीर ग्रीब दास का लिख दनी हमरा नाम कबीर अपनी जानकारी स्वेम देनी पड़ती है और पुन्यात्माओं आपके कोई दड़ विश्वास होगा कि हम जहां लगे हैं हुए थार सथान है पुरा विश्वा जागएगा और इस मारग पर लगेगा और सब का उध्धार होगा यह आपके समक्स जिस मापुरुष के विशे में सभी मापुरुषों ने विशे वक्ताओं ने कहा और जैगुर देव पंत के पर वर्तक सिरी तुलसी दास्ची ने तो डेट ओफ ब्रत भी बता रखिया है कि वो मापुरुष साथ सितंबर उननी सोई कैतर को बीश वरस का हो चुका है तो इससे सफिष्ट है पन्यात्माओं देर ना करो यह समय बार बार नहीं मिलेगा और यह समय ऐसे वर्ष करने का नहीं है आये अब हम उन श्रधालों के अनुभव जानते हैं जो जगत गुरु ततवदर्शी संत्रामपाल जी महराज जी से दिक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ती मात प्रचल रहे हैं नमस्कार जी नमस्कार के नामें जी आपका चंदन शहा चंदन जी आप कहां के रहने वाले हैं दिल्ली सोनिय विहार संत्रामपाल जी महराज से नाम दिक्षा आपने कब ली 28 अगस्त 2017 चंदन जी संत्राम पाल जी महाराज की सर्ण में आने से पहले आप क्या वक्ति सादना करते थे हिंदु धर्म में प्रचलिट सभी देवी देवताओं की भक्ति किया करते थे जैसे काली मा की हम इश्ट मान के उनकी पूजा किया करते थे और बाकी जैसे मम्मी पापा कहा करते थे कि आज बेटा रभी वार है आज जाओ आप शिवजी को जल चड़ाया हो तो जाते थे जो जो हमें कहा जाता था हम सभी भक्ति सादनाय करते थे बलकि हमें ये भी नहीं पता था कि लाब कहते किसे हैं क्योंकि इन लोगों का विद्धान है इन देवी देवताओं का कि जैसा करम करेगा वैसा ही ये दंड देंगे या हमें वैसा ही परिणाम देंगे तो ना ही तो ये हमें सुख दे सकते थे, ना ही कोई अन्ने लाब दे सकते थे, जैसा हम करम करते थे, वैसा ही ये दे सकते थे, इस वैसे हम जैसा करम करते थे, हमें प्रारब्ध प्राप्त होता था, जैसे मेरी मम्मी को बहुत पुराना कमर का दर्द रहता था, वो तमाम फिर उसके बाद मम्मी ने अंत में जाके मम्मी ने हार मान ली कि अब अब फिर मम्मी को किसी ने बताया कि ये एक गुरू है जै गुरुदेव जी आप उनके पास जाएए वहां से सही होगा तो मम्मी ने उनसे नाम भी लिया लेकिन वो भी करते करते मम्मी को कोई लाप पिर मेरे मामा जी थे और मेरे मामा जी कोने भूत भी लगा करते हैं साय हमारे मामा ची के बूत भी के बात करना पड़े हफते में कम से कम चार दिन तो अस्पताल में बीचते थे हमारे बाकि मुझे भी मेरी भी तब खड़ाब रहती थी मुझे अचानक से फीवर होता था और पतानी कब बढ़ जाता था हाई लेवल पे हो जाता था और संत्रामपाल जी महराथ से जुनने से पहले तो फिर मेरे को हाई लेवल का टाइफाइड हो गया उसमें डॉक्टर के पास गए तो उन्होंने कहा कि इसका उन्होंने मेरा खून जाच किया सबसे पहले उन्होंने बताया इसका खून काला हो चुका है अब यह जिन्दा नहीं बच सकता अब आप कहीं पे भी ले जाओ यह जिन्दा नहीं बच सकता हमें काली मा की भक्ती करते हुए हमें कोई लाब नहीं मिले हमने उन्हें इस टूप में पूजा हमें कोई लाब नहीं हुए बलकि हमें दिन परती दिन नुकसान होती रहती थी हमारी आर्थिक तंगी थी काफी फाइनिशियल प्रॉब्लम थी हमारे घर में तो जगत गरुता तुझर दॉजर्श्ष संती रामपाल जी महराज से जुनने से पहले हम जितनी भी भकती करते थे उनसे हमें कोई लाब प्राप नहीं हुए तो फिर इन परिश्एनियों के बीच आपको संत्ध रामपाल जी महराज की जानकारी कहां से मिली हमारे मामा जी आये थे हमारे घर पे तो उन्होंने हमें ग्यान गंगा पुस्तक दी तो हमने मेरे अंदर ललक आ गई कि अब ये ग्यान गंगा पुस्तक है इसे पढ़ना चाहिए अच्छी ग्यान की पुस्तक है तो मामा ने कहा कि इसे जरूर पढ़ना तो मैंने उसे तीन महीने में पढ़ी और उसके बाद मैंने ज्यान समझ के सद्गुरु संत रामपाल जी महराज के पास पहले मैंने अपनी मम्मी को भेजा कि मम्मी आप जाओ नाम लेकर आओ अगर आपको कुछ लाब मिलता है तो मैं भी आपके साथ जुड़ जाओंगा तो फिर मम्मी ने वहाँ से नाम दिखशा ली तो मम्मी आई तो मम्मी के कमर का दर्द एकदम चूम अंतर हो गया जैसे ऐसा लग रहा था कि वह दर्द थाई नहीं उनके और फिर मैंने सोचा कि जब मम्मी के सही हो गया तो मुझे भी सही हो जाएगा फिर मैंने मम्मी से कहा मम्मी बस आप मेर को नाम दिला दो मेरे रीड की हड़ी में उस समय बहुत दर्द रहता था टाइफाइड की आप मानेंगे नी मेरी तवेत इतनी खराबती फिर भी मैं संतरामपाल जी महराथ से मैंने कहा अगर आप भगवान हूं तो आप मेरे को अपने पास सही सलामत लेकर अपने पास तक पहुचा दो मैं आपसे जरूर नाम दिख्शा लूँगा और फिर जब मैं वहा तक गया म नाम लेने से पहले तो ऐसे करके हमने वहां पर सद्गुरू रामपाल जी महराथ से नाम दिख्शा ले ली चन दन हमने सुनाए कि संतरामपाल जी महराथ से नाम दिख्शा लेने के बाद सरदालों को बहुत सारे लाप राप्त होते हैं तो क्या संतरामपाल जी महराथ से यहां सर हमें लाप प्राप्त हुए हमें सबसे पहले तो अध्यात्मि IKEA lotta हमें यह पता लगा की आकर गप सची भक्ती है उसकी विधी क्या है? शास्तранकूल भगती प्राप थी, Сंत्रामपाल जी महराट से, उसके बाद हमें शारिरिक सुझ भी मिले, आर्थिक सुझ भी मिले, जैसे कि मंमी की कमर का दर्द सभी हुआ, बहुत पुराना दर्द, मैं भी अस्पताल में हिरहता ता, महाल बनने लग गया कि जैसे अब सुखी सुख्त है हमारे घर में क्योंकि अब कलेश रहता नीता जादा क्योंकि प्रमात्मा का ग्यान सबको मिल गया था इस वह से जादा कलेश नी रहता था पापा को काफी जादा टेंशन रहती थी पहले तो अब वह भी नहीं रहती थी ट मेर को टाइफाइड हुआ था था ना उनसे पहले उन्हें अच्छी करनोनिया हो गया था तो वो एडमेट थी है अस्पताल में हम संत्रामपाल जी महाराथ से इसी बीद जुड़ गए तो हमने कह दिया कि आप डॉक्टर को कि आप इने डिस्चार्ज करो अब चो करेंगे हमा राध की अपराइल संब्सक्राइञ में और गरमाथ्मा आपरेल संब जाना फुदी का या उसे खुद खाने क्लीए और लेकन वो खोड़ उटके आई और तक हैं हमारे घर में किसी ने भी एक टैबलेट तक नी खाई ए किसी भी मिमारी की वह सही हो जाती अपने हैं और बाकी अन्यलाब ये हुआ परमात्मा ने मुझे दर्शन दिये सद्गुरु रामपाल जी महराज ने और वो मुझे सतलोक लेकर गए 12 अप्रेल सन 2018 में मेरे को वो सतलोक लेकर गए परमात्मा सतलोक में भी मेरे को विश्वास तो नहीं हो रहा था पर लेकिन मैं उस दिन 800 गऑ अवजे मेर आख लग गई मैं सोया और फिर तो को विश्वाद में को काल के दर्शन हुए मैं कावध Ar Его दर ऊब अटेश के अविटाज हुए और फिर फिर जू नेंद नहीं अग एज्व तक यॉजदे तक में कावधिड़ू में का लुवळ네 क tavश्या तक क्यों है अपने अपनीन्द आ गई उसके बाद जगद गुरु तत्वदर्शी शंत रामपाल जी महराज ने मुझे दर्शन दिये उनके मतलब उन्होंने जब दर्शन दिये तो उनके शरीर के आगे पीछे चल रही थी चक्कर सा था तो उन्होंने क्या किया उन्होंने ऐसे करके हाथ बढ़ाया तो हाथ बढ़ाया मैंने उनका हाथ पकड़ा उन्होंने में को खीच लिया उन्होंने जो खीचा तो ऐसे लगा मैं जो उनके शरीर के आसपास की रोश्णी ती मैं उसमा गया अंदर जब गया तो मैंने देखा आ के शरीर से रोष्णी निकल रही थी फिर में को अंदाजा लग गया कि ये प्रमात्मा में को सतलोक लेकर रहे हैं फिर उसके बाद संत्रामपाल जी महराज में को सतलोक में मिले और उन्हों ने मेरे को जहां कभीर जी का आसन है महां पर लेकर गए महां पर एक बहुत से राजा होता है वैसे बैठे हुए थे सिंभासन पे और उसके बगल में धर्वारियों की तरह जैसे हमारे संतम गरीब दास जी महराज गढ़ राम्पाल जी महराज ये सब वहां पर अन्य रूप बना बैठे हुए थे राम देवानदी महराज चितानन जी महराज जितने भी भी खूरको तो यह पीना रोख से पहले हमारे घुरूजी से पहले में वह सब बीचिता हुए तो वहां पर रादा ही तो फिर उन्होंने एक यान दिया यां के अंदर हम जा रहे थे हम दोनों वह आत्मा भी थी मेरे साथ वह लेकर जा रही थी तो एक पहाड तो मैंने कहते ही आप मुझे मत निकालो मैं मर जाओंगा कि यह इतनी सी जगा में कैसे निकलेंगे तो उन्होंने का बेटा यह कोई भी वस्तू नाश्वा नहीं है यह अमर लोग है अविनाशी लोग है तो फिर इतना कहते ही पहाड के बीच से हम निकल गए और जब मैंने आ कुछ भी आप कर जैए ऑढ़ कर चुके थे और मुझे कुछ भी नहीं हुआ था तो उन्होंने मेर को एसरे कर। चर्टे में कॉह वह बहती है अपमा तो पी ते ही झालते ती वह च्या पी नहीं पा रहा था, पिर संत्रामपal Ji Myhrad, UP, मैं थाठिश दिये उन्होंड है के र मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि संत्रामपाल जी महराज मतलब इतनी उची शक्ति के हैं और उन्होंने मेर को महां पूरा सत लोग गुमाया जैसे धीरे धीरे करके वह मेर को लेकर गए उन्होंने का बेटा देखो यह यह जगा है यह यह जगा है और यहां पे इस फलदार व इसमें एक कटोरी आई उसके अंदर खीर बरा हुआ तो इधर पानी का गिलास आया और उन्होंने में मैंने उसे खा लिया फिर मेरा पेट भर गया उसके बाद फिर मैंने का गुरू जी अब मेरा यहां से जाने का मन नहीं घर रहा है संत्रामपाल जी महराज से का मैंने तो आओगे ना यहां पे तो बक्ति युक्ति आओगे ऐसे मैं तुम्हें लानी सकता यहां पे जब तक तुम्हारे अंदर बक्ति नहीं होगी मेरे प्रती मैं तुम्हें नहीं ला सकता यहां तुम्हें रह नहीं सकते तुम्हें उस लोक में जाना पड़ेगा सेवा करनी पड यह नॉर्मल सी बात है कि किसी दिन जादा नीन गि डा गइ तो मैं आ झाया Minecraft gonna. अपधिन का शफ्होड एंप में नीचे जा जाओ तो लिए घ्थि नीचे अइल करनानीilly, Ida you say everything that myulle had like my heaven और मुं माने जाओ मैंने मुंम्मी को यह बताया, पर संतरामपाल जी महाराज ने उन्हें पता नियुक्ति थी, कि उन्हों ने कहा कि बैटा तु जो भी बोल रहा है, तु सच ज्ट बोल रहा है, मुझे पता लग गया आब अर प्र सत लोग गया, तो मेरे अंदर दृडटा आ गई फिर, मैंने सोचा कि अब तो भक्ती करनी है मैंने जम के भक्ति की, आज भी बहुती कर ऱा हूं amal-samh 6000 महराच से जुड के अनेक और पापा होते हैं, में वो ट्रक वाला आदमी बाहर आया और उस ट्रक वाले आदमी ने कहा कि आपको जितने भी पैसे चाहिए हो आप मुझसे ले लो पर लेकिन मुझे छोड़ दो पर फिर पापा ने कहा कि हमारे गुरुजी संत्रामपाल जी महराज का नियम है हम आप से फजूल पैसे नहीं दे सकते कोई बात नहीं आप आप देखने आए हमको यहीं बहुत है वरना कोई और तो देखने भी नहीं आता तो फिर मासे परमातमने पापा की जान बचाई संत्रामपाल जी महराज से नामदिक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे इलाब मिले पहले आप हॉस्पिटल संत्रामपाल जी महराज के बारे में क्या कहना चाहेंगे देखिए मैं संत्रामपाल जी महराज के बारे में जितना कह सके उतना ही कम है क्योंकि यह परमात्मा के सवरूप हैं और यह कल्यूग में उतरे हैं हमारे मुक्तिदाता के रूप में यह राइट टाइम है आप आई आईए ये right way of worship देते हैं संत्रामपाल जी महराज सबसे अच्छा तरीका worship का और परमानित भक्ति देते हैं with proof हर चीज को वो proof के साथ बताते हैं तो आईए संत्रामपाल जी महराज से नाम दिख्षा लीजिए और अपना कल्यान करवाईए संत्रामपाल जी महराज से नाम दिख्षा कैसे ले सकते हैं? परमानित नामदान केंदर का पता जान सकते हैं धन्यवाद आप सुन रहे थे जगत गुरू तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराज के मंगल प्रवचन अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 8222-88-05-4-1 8222-88-05-4-2 8222-88-05-4-3 8222-88-05-4-4 हमारी वेबसाइट है www.jagatguru.org 9222-88-05-4-3